मैं असलों । आज का मारा टोपिक है इस्पैशल इस्टैक्टीर प्रिजन अन सर्व्य special structure of cell wall में present होता है वो pit and primary pit field होता है मतलब आज हम लोग discuss करेंगे pit and primary pit field के बारे में first हम discuss करते है primary pit field definition the depression or cavities formed on primary wall is called primary pit field जो depression and cavities primary wall में present होती है हम उसको primary pit field बोलते हैं next pit definition the depression or the cavities which are found on secondary wall is called pit जो depression and cavities present होती है secondary wall में हम उसे pit कहते है मतलब primary pit field और pit के अंदर different क्या है primary pit field में depression and cavities किसे present होगे primary wall में और pit में depression and cavities present होगे secondary wall में दोनों में different क्या है यह primary wall में है pit field और pit secondary wall में अब हम structure में देखते हैं डिफेंड कहा होता है सबसे पहले होती है यह सेर्व वोल का structure है उसके बाद सेर्वाल की तीन लियर्ज होती है first middle amela second primary wall and third secondary wall middle amela जो है red color का structure बनावा है यह middle amela है यह layers बार बनी हुए तैन उसके primary wall है यह middle amela के बाद होती है primary wall तेन उसके बाद secondary wall होती है primary wall के बाद जो primary pit field है वो primary wall and middle lamellar के बीच में होती है ये देखें primary pit field बिलकुल center में है ये एक cavity या holy depression होता है इसके देशे ही एक pit बन जाती है next जो pit है वो primary wall and secondary wall के बीच में बनती है ये देखें primary wall and secondary wall के center में बनी हुई है मतलब इस secondary wall के आसपास present होती है तो यह हमारा पस pit है Next, type of pit There are four types of pit First, simple pit Second, border pit Third, blind pit And four is pit pair हम पर डिसकस करेंगे simple pit के बारे में Definition When cell wall is completely absent in pit area It's called simple pit मतलब cell wall completely absent होगी पित हैरी की जगह पर मतलब जो पित हैरी है वहाँ पर cell wall होगी नहीं absent होगी तो मुसको simple pit बोलेंगे अब यह देखे माँ पास एक diagram बनी वे है यह माँ पास simple pit का structure है First, बिल्कुल चानटो में जो red color की line है हम उसे middle line मिला बोलते है then उसके green color की जो दो लाइन है जो माँ प्राइमरी वाल है then यह ब्राउन कलर की जो structure मतलब बनी वे है वाल यह माँ बस secondary पहले middle है मिला फिर then primary wall फिर secondary wall अब secondary wall की जगह पे देखें cell wall जो बनी वी है यहां से गाइब है एपसंट है cell wall तो यह पित एरिया है ठीक है यहां पर पित एरिया होगा और यह हम इसको पित बोलते हैं तो यह simple pit की definition है और इस च्रुक्चर है next type of simple pit there are two type of simple pit simple pit की दो टाइपस होती है पहले जो होती है simple pit area और दूसरी simple blind pit होती है अब हम लोग simple pit area के बारे में पढ़ेंगे definition when pit are present on both side पित जब दोनों side पे present होगी हम उसको simple pit bear बोलेंगे ठीक है मतलब दोनों side पे पित होगी पित हमने किसी कहा जो cavity होल होगा ठीक है depression जो होगा primary wall में तो हम उसको secondary wall मतलब cell wall में जो भी depression ही cavity होगी हम उसको pit बोलेंगे अभी देखे रड़ कलोर की जो मारे पास है मेड़े लें मिला पिर देन उसको primary wall and then secondary wall अब दोनों side से देखे पित एपसेंट है पित अरिया है तो हम इसको simple पित बोलेंगे मतलब सिंपल पित तो है लेकिन पियर है पियर मतलब तोनों तरफ है तो में बस पियर होगे जोड़ा ठीक है दो का पियर होते हैं इसके बाद simple blind pit प्लाइन का मतलब क्या होते है जो अंधो होता है जो एक देख नहीं सकता अब यह देखे डेफिनिशन वें दपित इस प्रेजंट ओनली फंसाइड मतलब पित जोगी एक साइड पर प्रेजंट होगे पित एक जगा पर होगा तीक है मुसको क्या बोलेंगे simple blind pit मतलब simple तो है लेकिन क्या ब्लाइन पित है देखें पिक्चर पहले मिडल है मिला फिर प्राइम जी वाल थैन से के बीच में दोनों साइड पित नहीं है सिफ एक साइड पित है देखें यह यहां पर पित है मतलब पित एरिया एक जगा पर दूसरी जगा सेल वाल कंप्ली अपर इने तो में पस में पित हो गई तो म अब पस सिंपल ब्लाइन पित का मतलब एक जगा पे उल्ली वन साइड पित होंगी डOUR से नहीं हो ग से apples सिंपल पित हैं ठीक है मतलब सिंपल ब्लाइन पीत है अठीक है access मारए पास है पूर्टुत उल्सी से के न टाइप फेट पूरिद डेफिनेशन वन्द से केंडरी फॉल इस फोम आज लाइक किस नियुसकर इसक्वर्ड जब सकंडरी वाल में आज डाय को भूगा हम उसको पीथ ने कौन सी वॉडर पीद फेगे में सबसे फाले लेख होती है एट नहां मिला। परहिएर्मॉ dłग 31 उसके बारेदें बॉल्ड होती और सेरृख 13 profits कょ six л लक इसमें आंज like झोगी ढोड़र पित में और्फ लाइक होगी हम उसको पॉर्ड़ पित बोगें ताइप ओफ बोर्ड़र पित चारा तुटाइप डूटर ऒबोडर पित को वें डा ऑफ पर के सब्सक्राइब को इसकार बौर्डर पित पित प्यर जब तुनों तरफ प्य। हो गी हम उसको बोर्डर पित पेर ऊंड है निसको पित पितंत फिर बोडर जैए हैं कि कि यह दिखिए हैं यह दो यह जाओ नित्ति दो हैं पित जो बोर्डर पित प्रैजल ओनि एपाल इसमृंप उनसाइक जेही अताय कि एकड़र एक साइड़ कुन एकkim नहीं होगे simple secondary wall होगी तो हम उसको border blind pit बोलेंगे यह देखिए एक side पर पित है दूसरे side पर बिल्कुल clear sir wall है कोई structure नहीं है ठीक है तो हम इसको border blind pit बोलते हैं next blind pit third type है यह pit की blind pit definition when the pit is present only one side मतलब pit एक side present होगी तो हम उसे blind pit बोलेंगे होगे देखिए दूसरे side नहीं सिर्फ एक side है यह हमारे पास blind pit है यह simple blind pit है और यह फिर border blind pit है next pit pair यह blind यह pit की four type है when the pit are present on both side this condition is called is known as pit pair जब दूनों तरफ pit present होगे तो मुसको pit pair बोलेंगे मतलब दोनों side present है यह देखिए simple pit pair है और यह border pit pair है border pit pair की चाहर टाइपस होती है first simple pit pair फिर border pit pair then half border pit half border pit is the type of pit pair definition the border pit is present in one side and simple pit present on other side मतलब एक तरफ border pit होगे और दुसरी तरफ simple pit होगी तो मुसको half border pit बोलेंगे मतलब half border pit मतलब एक तरफ होगी half ठीक है और दुसरी तरफ simple pit है ठीक है तो मुसको half border pit कहते हैं next next unilateral compound pit definition in this type is one cell is large pit is present and in the adjacent cell just opposite to it two or more small pit are present मतलब एक साइड मापस जो large pit present होगी और दूसरी साइड मापस small pit present होगी मतलब छूटे छूटे small pit के structure होगी यह देखें एक तरफ large pit है बड़ी pit है और दूसरी तरफ small pit के छोट छोटे structure है तो मापस unilateral compound पित ही यह होगी आज हम लोगों ने प्राइम प्राइमरी पित फिल्ट के बारे में डिसकस किया कि पित और प्राइमरी पित फिल्ट क्या होती है primary pit field primary wall के दे जो depression cavity होगी हम उसको बोलेंगे और पित वो होगी जो depression cavity present होगी cell wall में like a structure बनावा है इसमें primary pit field भी है and pit भी है next type of pit pit की चाठ आप होती है simple, border, plant and pit pair first हम discuss कर रहे थे simple pit को simple pit जो pit area जहां से absent होगा हम उसको simple pit बोलेंगे simple pit की दो टाइप होती है simple pit pair and simple blind pit simple pit pair में दोनों side pit area होगा तो हम उसको simple pit बोलेंगे और जहां से simple blind pit मतलब जहां से एक side से पित होगे दुस्से side पे पित नहीं होगे पित area नहीं होगा हम उसको simple blind pit बोलेंगे उसके बाद हमने पढ़ा border pit बोलेंगे border pit की दो टाइप होती है border pit pair and border blind pit border pit pair में क्या होगा कि दोनों तरफ border pit होगी ठीक है तो मुसको border pit pair बोलेंगे और border blind pit में एक तरफ border pit होगी दुछी तरफ नहीं होगी तो तो इसको border blind pit बोलेंगे उसके बाद third type 3 blind pit में मतलब के एक तरफ पित होती है पित area present हो तो दूसरे तरफ पित area present नहीं होता तो हम उसको blind pit बोलते है next four type pit पित की pit pair pit pair में मतलब pit के दो पित होगे ठीक है तो इसमें क्या होता है तुनों साइट pit present होती है हम इसको pit pair बोलते हैं देखें यह simple pit pair है और यह border pit pair है तन उसके बाद यह half border pit है इसमें भी pit pair है लेकिन इसमें क्या है कि एक तरफ border pit है देन दुसरी तरफ simple बहुत है तो हम इसको half border pit बोलेंगे और इसके बाद अल्टर unilateral compound pit थी मतलब इसमें क्या होगा एक तरफ large pit होगी दूसरी तरफ small pit होँगी ठीक है दो से तीन small pit present होगी एक तरफ और एक तरफ large pit बहुत बड़ी pit होगी तो हम उसको unilateral compound pit ही बोलेंगे थैंक यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो प्लीज लाइक एंड सिस्क्राइब माय चैनल थैंक यू